नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका यश भैया। अगर आप 2023 बैच के स्टूडेंट हैं, आप किसी कंपनी में प्लेस्ड हो गए हो या अभी भी जॉब की तलाश कर रहे हो, तो आपके लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं। बच्चों, अमेज़न ने software engineer, software development engineer की इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी निकाली है भाई। देखिए, Amazon top five product based companies में से एक है भाई। तो you know world की one of the largest company है, बहुत बढ़िया वर्क कल्चर है, एक एक ब्रांड है अमेज़न में काम करना, सपना है अमेज़न में काम करना। तो यहाँ पर आपको इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी दी जा रही है और अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो इंटर्नशिप में तो अमेज़न की तरफ से आपको फुल टाइम जॉब ऑफर मिलेगा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर की जॉब रोल पर। अपने सीनियर से आप पूछेगा, वो क्रेव कर रहे हैं इस जॉब रोल के लिए, तरस रहे हैं बेसिकली, राइट। तो आपके लिए बहुत सुनहरा मौका है। अगर आप किसी कंपनी में प्लेस्ड भी हो गए हो तो देखिए ये इंटर्नशिप आपकी मई और जून में होने वाली है, है ना। मई और जून में आपको जाकर के इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। तो अगर आप किसी कंपनी में प्लेस्ड भी हो गए हो, अप्रैल तक आपके फाइनल सेमेस्टर एग्जाम हो जाएंगे, फिर मई और जून का समय आपके लिए खाली है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंपनी आपको जुलाई और अगस्त में ज्वाइनिंग देने वाली है। तो आप कंपनी जिसमें भी प्लेस्ड हो गया वो तो आप ज्वाइन कर लेना, लेकिन ये दो महीने की इंटर्नशिप कर लो, हो सकता है यहां से आपको फुल टाइम अपॉर्चुनिटी मिल जाए। तो वो एक्स वाई जेड कंपनी तीन चार पांच लाख के पैकेज की कंपनी को आपको ज्वाइन ही ना करना पड़े और आप डायरेक्टली अमेज़न में काम कर रहे हो। इंटर्नशिप अकेले में ही आपको 5.6 लाख रुपीस का पैकेज देती है भाई। और अगर आप फुल टाइम जॉब यहां पर करने लगते हो, आप सिलेक्ट हो जाते हो as a fresher, full time job opportunity, as a fresher आपको 15 लाख का पैकेज मिलने वाला है। और अगर आप अमेज़न में लगभग 10 साल तक टिक जाते हो तो 10 इयर्स लेटर जो एसडी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर की सैलरी होती है वो 52 लाख रुपीस होती है। यानी हर दूसरे साल आप करोड़पति बन रहे होगे एक तरीके से, राइट। तो अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है भाई। मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पर जॉब रोल क्या है, क्या डिटेल्ड एलिजिबिलिटी है, क्या जॉब डिस्क्रिप्शन है, क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है, क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, जॉब लोकेशन, कितने समय की इंटर्नशिप है, joining date, last date to apply, recruitment process, exam date, interview date, exam pattern, कैसे अप्लाई करना है, step by step detailed registration process YouTube पर कहीं नहीं मिलेगा। मैं आपको पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करके दिखाऊंगा और कैसे इस जॉब के लिए प्रिपेयर करना है। तो मेक श्योर चैनल पर नए हैं, बहुत मेहनत से वीडियो बना रहा हूं, लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ठीक है भाई। अब देखते हैं जॉब रोल आपकी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर की होने वाली है, समर इंटर्नशिप बेसिकली है ये। अब देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपने कोई भी बैचलर या मास्टर्स डिग्री कर रखी हो, आपने BE, BTech, BCA, BSc, ME, MTech, MCA, MSc कर रखी हो तो आप एलिजिबल हो। आप 2023 में आपकी ग्रेजुएशन जो है वो खत्म होनी चाहिए भाई। और अगर आप computer science, information technology, computer engineering या सीएसआईटी रिलेटेड ब्रांच से हो तो ही आप एलिजिबल हो। नॉन सीएसआईटी ब्रांच वाले एलिजिबल नहीं है। यहाँ पर सारे कॉलेजेस अलाउड है, कोई 60% का क्राइटेरिया नहीं है। अगर tenth twelfth graduation post graduation में 60% से कम है तो भी आप एलिजिबल हो।
कोई बैकलॉग क्राइटेरिया नहीं, अगर आपकी बैक लगी हुई है तो भी आप एलिजिबल हो, और कोई ईयर गैप क्राइटेरिया नहीं है, अगर आपने 2-3 साल का पढ़ाई में गैप भी किया हो तो भी आप एलिजिबल यहाँ पर हो जाते हो। अब दो चीजें होंगी, या तो आप एलिजिबल बैठते होगे या तो आप एलिजिबल नहीं होते होगे। अगर आप एलिजिबल हो तो मेक श्योर यार प्रिपरेशन तगड़े तरीके से स्टार्ट कर देना। प्रिपरेशन के लिए आप हमारा Mera Placement Hoga कोर्स चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको कोर्स की लिंक भी मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी काउंसलिंग टीम का नंबर भी मिल जाएगा, आप कांटेक्ट करके कोर्स की सारी डिटेल जान सकते हैं और वीडियो के एंड में भी आपको मैं डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अगर आप एलिजिबल नहीं होते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको जॉब अपडेट्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो बहुत सारी कंपनीज आपके बैच के लिए हायर कर रही हैं, कहीं ना कहीं तो आप एलिजिबल बैठ जाओगे। अगर आप ऑलरेडी एलिजिबल भी हो अमेज़न के लिए तो ये वीडियो खत्म होने के बाद ये प्लेलिस्ट एक बार देख लेना, जितनी ज्यादा कंपनीज में आप अप्लाई करोगे उतना आपके लिए फायदा होने वाला है, ठीक है भाई। अब जल्दी से एक बार देख लेते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होने वाली है, क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है, क्या आपकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होने वाली है। तो उसके लिए मैं डायरेक्टली आपको हायरिंग के पेज पर ही ले जाता हूँ, अमेज़न की अप्लाई पेज पर ले जाता हूँ भाई। तो यहाँ पर आपको देखिए पूरी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी मिलेंगी कि ड्यूरिंग द इंटर्नशिप आप अमेज़न के जो बंदे ऑलरेडी जो अमेज़न में काम कर रहे हैं आपके सीनियर्स, उनके साथ you know help you know उनको उनके साथ काम करने का मौका मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मौका मिलेगा। उसके अलावा आपको distributed computing environment, distributed systems पर आपको काम करने को मिलेगा। कंपनी सब चीजें सिखाएगी आपको, इंटर्नशिप में सब सिखाएगी, तो ये सब नहीं भी आता है तो चिंता नहीं करना, अपन को सबको सिखाया जाएगा भाई, ठीक है। अब applications are reviewed on a rolling basis for an update on your status और to confirm your application was submitted successfully, please log in to your candidate portal, right. इतना ध्यान रखना है कि रोलिंग बेसिस पर आपका एप्लीकेशन रिव्यू हो रहा है, यानी बैच बाय बैच बेसिस पर। तो एक इकट्ठे 200-500 लोगों का लॉट लिया जाएगा, उसको रिव्यू किया जाएगा, फिर अगले 200-500 लोगों का लॉट लिया जाएगा, उसको रिव्यू किया जाएगा। तो थोड़ा सा आपको भाई पेशेंस जो है रखना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या क्या बेसिक क्वालिफिकेशन आपको आनी चाहिए, जावा, सी, सी प्लस प्लस या पाइथन, इनमें से किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बेसिक सिंटेक्स पर आपको नॉलेज होनी चाहिए। कंप्यूटर साइंस में object oriented design, algorithm design, data structure, problem solving वगैरह पर आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अब ये तो कंपलसरी है, उसके अलावा कुछ क्वालिफिकेशन प्रेफर्ड है, अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। अगर आपने पहले कोई टेक्निकल इंटर्नशिप की हो तो अच्छी बात है भाई। अगर distributed multi tiered systems, algorithms and relational database का नॉलेज है तो अच्छी बात है भाई। Optimization, mathematics, linear programming, non linear optimization का नॉलेज है, अगर ये सब नॉलेज अगर है तो और अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है उन सब पर आपको क्लैरिटी मिली होगी भाई। बैंगलोर जाकर के आपको काम करना है, बैंगलोर IT hub है बेटा। जो व्यक्ति बैंगलोर जाता है ना, ये मान के चलो उसको कोई ना कोई IT company अपनी तरफ खींच लेती है। बहुत सारी स्टार्टअप कंपनीज बैंगलोर में रन कर रही होती हैं, तो आपको बैंगलोर एक्सप्लोर करने का मौका मिलेगा। बहुत सारी कंपनीज है, आप किसी में भी वॉक इन इंटरव्यूज के लिए जा सकते हो, तो चांदी चांदी आपकी होने वाली है भाई। दो महीने की इंटर्नशिप ये टोटल होने वाली है, मई 2023 और जून 2023 में इंटर्नशिप होगी। इनके सिस्टम में आपका एग्जाम क्लैश होता है तो डेट को आगे कर दिया जाएगा आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से।
डेली आपको आठ घंटे काम करना पड़ेगा, मंडे से फ्राइडे, बढ़िया मस्त सैटरडे संडे आप चिल आउट कर सकते हैं, बैंगलोर घूम सकते हैं भाई। कब तक अप्लाई करना है मेंशन नहीं है, लेकिन इतनी सुनहरी अपॉर्चुनिटी है, बहुत जल्दी फिल हो जाने वाली है। मेक श्योर इमीडिएटली आज ही मेरे साथ अप्लाई कर लीजिएगा भाई। रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है भाई, आपका सबसे पहले एक कोडिंग टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपका इंटरव्यू होने वाला है। Exam date coding test already live है, आप जैसे ही रजिस्टर करोगे विद इन थर्टी डेज टेस्ट की लिंक आपको इमीडिएटली आ जाएगी। तीस दिन के अंदर अंदर आप कभी भी टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने आज अप्लाई किया तो मेरा टेस्ट लाइव हो जाएगा, तीस दिन के अंदर अंदर मैं कभी भी टेस्ट जो है वो दे सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद टेस्ट के बाद आपको इंटरव्यू का कॉल आएगा भाई, है ना। अब इंटरव्यू की जो डेट है वो अभी तक मेंशन नहीं है, ठीक है। उसके अलावा अमेज़न का क्या एग्जाम पैटर्न है भाई, तो यहाँ पर आपको दो कोडिंग क्वेश्चंस आएंगे और 70 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा, आपको 70 मिनट्स में इन कोडिंग क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा, ठीक है। अब जल्दी से देख लेते हैं स्टेप बाय स्टेप हम किस तरीके से इस ड्राइव में अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको अप्लाई लिंक मिलेगी, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, इस तरह के पेज पे आप पहुंच जाएंगे। देखिए आपको दो चीजें करनी है। सबसे पहले तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी है, ठीक है। अभी अप्लाई नहीं करनी, एक बार पूरी वीडियो देखिए, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है यार प्रोसेस अप्लाई करने का, तो पहले पूरी वीडियो हम देखेंगे, उसके बाद सेकंड आइटरेशन में हम दोबारा वीडियो देखेंगे और साथ साथ में अप्लाई करते चलेंगे, क्योंकि अगर आप गलत अप्लाई करते हो तो आपको एग्जाम लिंक नहीं मिलेगा। मैं आपको पूरा सिखाऊंगा एग्जाम लिंक तक कैसे पहुंचना है, तो मेक श्योर इस पोर्शन ऑफ वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। आप अप्लाई नाउ बटन पर क्लिक करेंगे, एक एक स्टेप मैं आपको बताता चलूंगा, ठीक है। एक नया पेज यहाँ पर खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखिए कुछ कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं, तो आपको यहाँ पर देखिए don't have an account yet, create one पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। सबसे पहले हम अकाउंट क्रिएट करेंगे, उसके बाद जॉब में अप्लाई करेंगे। जस्ट अ सेकेंड। तो यहाँ पर देखिए आपसे सबसे पहले आपकी ईमेल आईडी पूछ रहा है, हम अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देते हैं, क्रिएट।
हमने ईमेल आईडी एंटर किया। अब देखिए पासवर्ड की बात कर रहे हैं तो पासवर्ड के लिए कुछ कुछ टर्म्स एंड कंडीशन, कम से कम एक अपर केस, अपर केस मतलब कैपिटल लेटर, कम से कम एक लोअर केस, लोअर केस मतलब स्मॉल लेटर, कम से कम एक नंबर जीरो से नाइन के बीच में, कम से कम एक स्पेशल कैरेक्टर इनमें से, और कम से कम आठ कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए। सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हुए हम एक पासवर्ड बना देंगे। देखिए टिक आ गया, यानी सारी कंडीशंस आपकी सेटिस्फाइड हो गई हैं। ठीक है, चलिए कंफर्म माय न्यू पासवर्ड, दोबारा से आप इस पासवर्ड को एंटर करेंगे। चलिए वेरी गुड भाई, एंड क्रिएट अकाउंट पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका अमेजॉन जॉब्स अकाउंट क्रिएट हो जाएगा भाई। यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन आएगा, तो अपनी ईमेल आईडी पर आपको जाना है। देखिए अमेजॉन का वेरिफिकेशन कोड आएगा भाई, इस कोड को आप एंटर कीजिएगा सो that वो आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई कर ले। वेरीफाई बटन पर आप क्लिक कीजिएगा भाई। वेरी गुड, वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गया। अभी आपको जॉब्स के पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा। ठीक है, अगर आपको ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट नहीं कर रहा तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। चलिए मेरे को ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट कर दिया भाई। अब आपसे आपकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है भाई, सारी इन्फॉर्मेशन सही सही डालिएगा भाई। ठीक है, हमने नेम डाला, अपना लास्ट नेम डाला, आपकी ईमेल आईडी ऑलरेडी ले ली है, फ़ोन नंबर आपका इंडिया का है तो अपन ने इंडिया सेलेक्ट किया, यहाँ पर मैंने अपना फ़ोन नंबर डाला। Just a second, okay great, मैंने अपना यहाँ पर फ़ोन नंबर एंटर किया। Just a second, let me plug in to the charger actually, great, okay fair enough. ठीक है, तो आपने यहाँ पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर एंटर किया। अब आपको एड्रेस पूछा हुआ है तो हम एड्रेस डाल देते हैं, करेक्ट एड्रेस डाल दीजिए भाई। चलिए एड्रेस डाल दिया, जिसमें देखिए रेड मार्क्ड है, केवल वो फील्ड कंपलसरी है तो वही भर दीजिएगा, बाकी फील्ड आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। सिटी डाल दी हमने अपनी, वेरी गुड, पिन कोड डाल दिया, वेरी गुड। अब आपसे कंट्री पूछ रहा है तो जल्दी से हमने कंट्री में इंडिया सेलेक्ट किया तो इंडिया आ गया। स्टेट पूछ रहा है भाई आपसे, तो यहाँ पर हमने स्टेट अपना एंटर कर दिया। ठीक है, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए भाई, तो यहाँ पर ही आपकी सारी डिटेल्स को सेव कर लेगा। अब अगर आपको एसएमएस अपडेट चाहिए कि आपका जॉब एप्लीकेशन का क्या हो रहा है, अभी अपडेट चाहिए, तो एनेबल एसएमएस अपडेट पर आप क्लिक करेंगे तो आपको पहले एक ओटीपी आएगा, इस ओटीपी को एंटर करिएगा और फिर आप अपना you know mobile number verify कर सकते हैं ताकि आपको एसएमएस अपडेट मिलती रहे। ठीक है, मुझे नहीं करना तो मैं स्किप एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा तो मैं अगले पेज पर आ जाऊंगा आप, है ना। उसके बाद यहाँ पर are you willing to relocate, yes पे क्लिक करना, मैं किसी भी लोकेशन में काम करने के लिए तैयार हूँ। प्रेफर्ड वर्क लोकेशन, जो भी आपकी जॉब लोकेशन प्रेफर्ड है वो डालिएगा भाई। यहाँ पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप बैंगलोर ही डालें, ठीक है, क्योंकि बैंगलोर में ही इंटर्नशिप है तो आपके चांसेस ऑफ सिलेक्शन जो है वो बढ़ जाने वाले हैं। तो अपन ने बैंगलोर पर क्लिक किया। इस रोल के बारे में आपको कैसे पता चला, तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, अदर का ऑप्शन आएगा, अदर में स्पेसिफाई करने के लिए बोलेगा, तो आपको यहाँ पर नॉलेज गेट डाल देना है, ठीक है। नॉलेज गेट डाल देना है, कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है भाई। आपकी वर्क हिस्ट्री पूछेगा, आपको कितने साल का वर्क एक्सपीरियंस है भाई। अगर आप फ्रेशर हो तो zero to two years of experience डालेंगे भाई। आपकी करंट एम्प्लॉयर, आपने अगर कहीं पर इंटर्नशिप कर रखी है तो आप यहाँ पर वो सारी इंटर्नशिप्स डाल सकते हो, किन किन कंपनी से कौन कौन आपका एम्प्लॉयर है वो सारी डिटेल आप डाल सकते हो भाई। अगर मैंने कहीं पर भी काम या कहीं पर भी इंटर्नशिप नहीं कर रखी है तो मैं यहाँ पर फ्रेशर मेंशन कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपकी स्किल्स मेंशन करनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। मेक श्योर करेक्ट स्किल्स आप मेंशन करें, आपको जो जो भी आता हो, लेकिन आपसे इंटरव्यू में सवाल पूछेंगे तो मेक श्योर सही सही इन्फॉर्मेशन डालें आप, ठीक है। ठीक है, इस तरीके से मैंने डाल दिया, कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया यहाँ पर, वेरी गुड। अब आपसे आपका एजुकेशनल लेवल पूछा है तो भाई आपने डिप्लोमा किया है, ग्रेजुएट हो आप, क्या हो, ये सब आप डाल दीजिएगा भाई। यहाँ पर मास्टर्स किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, राइट। तो भाई मैं यहाँ पर you know graduate पर क्लिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद आपसे आपका स्कूल नेम या यहाँ पर अपन बैचलर्स पर क्लिक कर देते हैं तो आपसे आपका स्कूल नेम पूछेगा, ठीक है। ग्रेजुएट भी डाल सकते हो आप, या आप बैचलर्स पर डालो, क्योंकि अभी मैं अपनी बैचलर्स डिग्री कर रहा हूँ। मास्टर्स डिग्री कर रहे होगे तो आप मास्टर्स पर सिलेक्ट करिएगा। तो मैं बैचलर डिग्री कर रहा हूँ तो मैंने बैचलर पर सिलेक्ट किया। अब आपसे आपका कॉलेज का नाम पूछेगा, ठीक है। अब जैसे ही आप नाम डालोगे तो वहां पर वो बता देगा कि आपका कॉलेज लिस्ट डाउन है कि नहीं है। तो भाई नहीं होगा अगर लिस्ट डाउन तो अपने आप अदर का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो अपन ने या तो आप अपनी सिटी के नाम से सर्च करो, हो सकता है सिटी के नाम से आपको आपका कॉलेज का नाम मिल जाए। भाई नहीं मिल रहा है तो मैं अदर पे क्लिक कर दूंगा। अदर पे क्लिक करूंगा तो वो मैनुअली पूछेगा आप नाम डालिए। मैंने अपना नाम डाला और कॉमा, कॉलेज का नाम डाला और कॉमा लगा के आप सिटी भी डाल दीजिएगा, ठीक है। अब फर्स्ट मेजर पूछ रहा है यानी आपकी ब्रांच पूछ रहा है, तो अपन ने यहाँ पे कंप्यूटर साइंस डाला तो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड क्या क्या है भाई, यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है, इस पर क्लिक कर दिया। इन दोनों फील्ड को स्किप कर दीजिए। Are you currently a student, yes, yes पे क्लिक करिए और आपकी ग्रेजुएशन कब तक खत्म हो जाएगी तो इसमें आप अप्रैल 2023 डालिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपने मान लीजिए एमटेक कर रखी है तो एमटेक की detail, at secondary at second highest education में बीटेक की डिटेल डाल दीजिएगा, टेंथ ट्वेल्थ की डिटेल डालने की जरूरत नहीं है। कंटिन्यू पर हम क्लिक करेंगे भाई। अब work eligibility, have you previously applied to Amazon, no I have not applied. Have you previously been employed, क्या आपको अमेजॉन ने जॉब दी इससे पहले, नहीं दी है भाई। Are you subject to a non competition agreement और other agreement which would restrict your employment, नहीं, मेरा तो कोई ऐसा नहीं है कि भाई मैं बिल्कुल वर्क करने के लिए रेडी हूँ, कोई मेरे ऊपर कोई क्रिमिनल केस नहीं है या कोई एग्रीमेंट वगैरह नहीं है, मैं आराम से आपकी कंपनी में काम कर सकता हूँ, ठीक है। आपको आगे कोई स्पॉन्सरशिप की ज़रूरत पड़ेगी कि अगर आपको इंडिया से बाहर भेजें तो, है ना, तो मेरे को नहीं पड़ेगी, नो पर ही क्लिक कीजिएगा, ठीक है। फिर आप जिस कंट्री में रह रहे हो, are you living in और you are are you currently physically located in any of this country, क्या आप इनमें से किसी कंट्री में रह रहे हो? नहीं भाई, नहीं रह रहे, हम तो इंडिया में रह रहे हैं। अब आपकी सिटीजनशिप कहाँ की है? इंडिया की है, तो इंडिया अपन इसमें भर देंगे। फिर since obtaining your most recent citizenship did you afterwards become permanent resident in any other country, किसी और कंट्री में आ, आप you know resident बन गए हो क्या? नहीं, नहीं बने हैं भाई, ठीक है। अब यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे भाई। अब कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो आपसे आपका रेज्यूम सबमिट करा रहे हैं, तो आप LinkedIn, one drive, Google drive, Dropbox या डायरेक्टली आप अपने कंप्यूटर से अपना रेज्यूम अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना रेज्यूम जो है वो अपलोड कर देता हूँ पीडीएफ के फॉर्मेट में। यहाँ पर आपका रेज्यूम देखिए पूरा अपलोड हो जाएगा। मेक श्योर लेटेस्ट रेज्यूम अपना डालें, ठीक है। अगर आपका रेज्यूम वेरीफाई आपने नहीं किया हो तो एक बार आप मेरे से वेरीफाई करा लें। आपको डिस्क्रिप्शन में रेज्यूम वेरिफिकेशन कोर्स मिलेगा, जस्ट 499 का कोर्स है। मैं खुद आपका रेज्यूम बनवाऊंगा, पूरी ट्रेनिंग आपको दूंगा और मैं खुद आपका वन ऑन वन कॉल पर रेज्यूम रिव्यू करा दूंगा। तो आप इस कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। अगर आप Mera Placement Hoga कोर्स के पार्ट हो तो अलग से आपको लेने की जरूरत नहीं है, रेज्यूम वेरिफिकेशन उसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है कि भाई आप एक्नॉलेज करते हो सब कुछ, एंड कंटिन्यू पर आप क्लिक कर देंगे भाई। अब यहाँ पर आपको अपना जेंडर डालना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके अलावा आप एक्स मिलिट्री हैं क्या? नहीं है। आपकी मेंबर जो है वो reserve forces of the country में काम करता है कि कोई फैमिली मेंबर? मेरी तो नहीं करता। आप मिलिट्री के हस्बैंड या वाइफ हैं क्या? नहीं है भाई, ठीक है। तो कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन एक बार रिव्यू कर लीजिएगा। ये ऊपर एडिट का ऑप्शन है, आप एडिट भी कर सकते हैं कोई भी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि एक बार सबमिट हो गया तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए आपको सबमिट एप्लीकेशन का बटन दिख रहा होगा, तो आपने सबमिट एप्लीकेशन के बटन पर क्लिक करना है भाई। जैसे ही सबमिट एप्लीकेशन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो देखिएगा यहाँ पर ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑनलाइन असेसमेंट कंप्लीट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप स्टार्ट असेसमेंट पर क्लिक करेंगे। जस्ट अ सेकेंड, मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। वेरी गुड, तो आप स्टार्ट असेसमेंट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका असेसमेंट जो है वो यहाँ पर खुल जाने वाला है। तो देखिए यहाँ पर कोडिंग टेस्ट आएगा, सब कुछ आएगा। तो कई बार पहली बार में नहीं खुलता है, मेक श्योर एक दो बार ज़रूर से आप ट्राई करें, डेफिनेटली खुलेगा। मेरा जब मैंने फर्स्ट टाइम एग्जाम दिया था 4 से 5 बार में खुला था, तो डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम का जो लिंक है वो खुलेगा, ठीक है। उसके अलावा आपको ईमेल पर देखिए पूरी डिटेल भी आ गई होंगी अभी तक। तो ईमेल पर आप you know ये असेसमेंट कंप्लीट करने के लिए आप यहाँ पे भी एप्लीकेशन डैशबोर्ड पे जाके भी असेसमेंट कंप्लीट कर सकते हैं अपना, और पूरा असेसमेंट से रिलेटेड आपको पूरी डिटेल जो है वो इस तरीके से आ जाएंगे। असेसमेंट क्या है, क्या क्या आने वाला है, कैसे आप इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, एक डेमो असेसमेंट भी इससे पहले आप दे सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आप असेसमेंट देंगे भाई। तो अगेन थोड़ा सा कुछ इश्यू है, इसकी वजह से असेसमेंट जो है वो खुल नहीं पा रहा है। देखिए 15 फरवरी तक आपका असेसमेंट एक्सपायर हो जाएगा। मैंने बोला था विद इन थर्टी डेज आप असेसमेंट को दे सकते हैं, ठीक है। तो अगर असेसमेंट खोलने में कोई दिक्कत आ रही हो तो रात के समय पर ट्राई कीजिए, क्योंकि रात में ट्रैफिक कम होता है तो, लेकिन डेफिनेटली आपका असेसमेंट खुलेगा ज़रूर, ठीक है। एक बार चलिए मैं दोबारा से एक बार ट्राई करता हूँ आप लोगों के सामने। पिछली बार भी चार पाँच बार में असेसमेंट खुला हुआ था, तो जस्ट अ सेकेंड, शायद इस बार खुल जाए। तो देखिए भाई असेसमेंट यहाँ पर खुल चुका है। आप सारे टैब्स एक बार क्लोज करके देखिएगा तो हो सकता है आपका फिर असेसमेंट खुल जाए, ठीक है। Just a second, very good. देखिए आपका ये देखिए पूरा असेसमेंट लोड हो गया है, आपका इंस्ट्रक्शंस वगैरह यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। आप पहले सैम्पल टेस्ट दे सकते हैं इस पर क्लिक करके, या तो डायरेक्टली आप असेसमेंट पर आ जाएंगे। देखिए दो सेक्शन आएंगे, दोनों सेक्शन में एक एक कोडिंग क्वेश्चन आएगा। आप कंटिन्यू पर क्लिक करें, आपको यहाँ पर अपना फुल नेम एंटर करना पड़ेगा, ठीक है। फिर डिक्लेरेशन आपको देना पड़ेगा, एग्री करेंगे और आप हैकर रैंक की वेबसाइट पर देखिए पहला कोडिंग क्वेश्चन, दूसरा कोडिंग क्वेश्चन सॉल्व का ऑप्शन है, आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपका ये कोडिंग क्वेश्चन खुल गया। आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इस कोडिंग क्वेश्चन को आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों कोडिंग क्वेश्चन जो है वो खुल जाएंगे, सैम्पल टेस्ट केसेस वगैरह सब कुछ है, ठीक है। तो आप एक बार इसको चेकआउट कर लीजिएगा भाई। बढ़िया से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। आपके पास थर्टी डेज है, विद इन थर्टी डेज आपको असाइनमेंट कंप्लीट करना है। आप Mera Placement Hoga कोर्स चेक कर सकते हैं, पूरा कोडिंग का मॉड्यूल आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। इसको एक बार चेक करें। उसके अलावा पूरा आप रेज्यूमे यहाँ पर अपना वेरीफाई करा सकते हैं मुझसे, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हैं, सारे टेक्निकल सब्जेक्ट मिल जाएंगे इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए, data structure, algorithm, operating system, DBMS, computer network, software engineering, everything. उसके अलावा बहुत सारी कंपनीज नियर फ्यूचर में आपके बैच के लिए हायर कर रही हैं, तो सारी कंपनीज के कोर्सेस मिल जाएंगे। और नीचे आप बच्चों के रिव्यू पढ़िए, तेरह हज़ार से ऊपर बच्चों को मैं ऑलरेडी प्लेस करा चुका हूँ बेटा। ये रिव्यू कभी भी ख़त्म ही नहीं होंगे यार, आप लोगों का प्यार इतना रहा है। तो one of the best course है, एक बार ज़रूर से इसको चेकआउट कर सकते हैं। भगवान आप सभी को खुश रखे। वीडियो पसंद आई हो, ऐसी और जॉब नोटिफिकेशन चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करें, एंड अगेन चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। Thank you so much, and video को शेयर करें अपने कॉलेज व्हाट्सएप ग्रुप में।